सो हेलो एंड बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Blade Learner के ट्वेल्व में। आज से दो दिन पहले हम लोगों ने एक वीडियो रिलीज करी थी कि what are the career options after class twelfth, specially humanities के स्टूडेंट के लिए सारी चीज़ों पर मैंने चर्चा करी थी उस वीडियो में। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आई बटन पर वो लिंक आ रहा होगा एंड वहाँ से आप जाके देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी हम उस वीडियो का लिंक डाल देंगे। सारी चीज़ों पर उस वीडियो में चर्चा की गई थी। उसमें से एक ऑप्शन निकल के आया था CUCET। क्या होता है, बहुत ट्रेंडिंग टॉपिक है, सारे लोग वीडियोस बनाते हैं, कुछ लोगों ने तो चैनल ही बना लिया बाकायदा जहाँ पे वो लगातार अपडेट्स देते रहते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल एक डिस्क्लेमर है इस वीडियो का कि ये कोई अपडेट वीडियो नहीं होने वाली है कि भाई सीबीएसई ने ये कर दिया या CUCET ने ये कर दिया या एनटीए ने ये कर दिया, यूजीसी ने ये कर दिया, ये अपडेट वीडियो नहीं है। That will be complete detailed video. एक एक टॉपिक पर चर्चा करेंगे, CUCET kya hai, कॉन्सेप्ट कहाँ से आया, क्या क्या चीज़ें अभी इसमें इसमें शामिल है, क्या क्या चीज़ें एक्सक्लूडेड हैं and what are the options beyond that, सारी चीज़ों पर हम लोग चर्चा करेंगे। So here we go on the laptop screen and getting started with the video. And make sure कि अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो मेक श्योर कि आप चैनल सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम लोग डीप कंटेंट देते हैं, चाहे Humanities की बात करें, चाहे करियर इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड चीज़ों की बात करें। अभी अभी हमने Answer writing सीरीज लॉन्च की है, अगर आपको उसके बारे में नहीं पता है तो उस कोर्स में इनरोल करने के लिए नीचे Google form का लिंक दे दिया है। उस कोर्स के फीचर्स क्या-क्या हैं उसको जानने के लिए आई बटन पे एक वीडियो आ रही है, उसको देख सकते हैं, या नीचे हमने एक पीडीएफ बनाई है जिसमें सारे फीचर्स एक ही जगह पे है। उस पीडीएफ का भी ड्राइव लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। If you are in the class twelfth, अगर आप सीबीएसई बोर्ड से हैं या ऐसे किसी बोर्ड से हैं जिनमें एक महीने डेढ़ महीने बचे हुए एग्जाम में, you should enroll in that course. ऐसे ऐसे फीचर्स हमने लगाए हैं कि आपको बहुत मदद मिलेगी अपने इस कोर्स को मैक्सिमाइज करने में। अब बिना देरी के वीडियो शुरू करते हैं। So here on the laptop screen you can see this video is all about CUCET 2022, 2022 में जो एग्जाम होने वाला है, इतना हाइप क्रिएट किया गया है, तो ये एग्जाम है किस बारे में और इस वीडियो में हम लोग किस किस चीज़ों को देखेंगे वो एक बार देख लेते हैं। सो, हम लोग शुरू करेंगे इसके background से। CUCET का कॉन्सेप्ट आया कहाँ से है, then we will see the recent developments, कुछ ऐसे अपडेट्स जिनके बारे में आपको पता होना ज़रूरी है। Then we will have the exam pattern या syllabus कि भाई कैसा exam pattern रहने वाला है। एंड इसमें वैसे तो CUCET अलग-अलग कोर्सेज के लिए होगा, बीएससी के लिए भी होगा, बीकॉम के लिए भी होगा, बट हाईली हम लोग इस वीडियो को रखेंगे ओनली फॉर बीए स्टूडेंट्स जो बैचलर ऑफ आर्ट्स में अपीयर होने वाले हैं उनके लिए। एंड लास्टली हम लोग देखेंगे सबसे important and most asked question में से एक कि सर, एक तो पूछा जाता है कि सर फॉर्म कब तक आएगा, तो इसके लिए बहुत सारे लोग कोशिश कर रहे हैं कि भाई जल्दी जल्दी निकले। एंड दूसरी चीज़ है कि डेट ऑफ एग्जामिनेशन, हमारा एग्जाम कब होगा इसको लेके भी, वैसे तो एग्जामिनेशन का भी tentative dates ही आया है जून जुलाई, फिर मैं यहाँ पे अपना ओपिनियन दूंगा कि ये डेट जो है इसके आसपास आपका एग्जाम हो सकता है, पीछे तर्क भी मैं दूंगा आपको। Now getting started with the background कि ये एग्जाम जो है कहाँ से आया। तो देखो CUCET कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है। CUCET बेसिकली इसका जो फुल फॉर्म है, the abbreviation is Central universities common entrance test. पहले भी होता था, 2022 से पहले, 2020 से पहले भी होते थे ये एग्जाम्स। इसमें बहुत सारी जो अलग-अलग राज्यों की सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं वो पार्टिसिपेट क्या करती थी। जैसे बिहार से बात करें तो एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, central university of south Bihar जो गया में है। फिर जैसे पंजाब की सेंट्रल यूनिवर्सिटी, राजस्थान की सेंट्रल यूनिवर्सिटी, ये सारे इसमें पार्ट लिया करते थे और यहाँ पे जो एडमिशन है वो इस एग्जाम के तहत मिला करता था। अब इसमें क्या हुआ है, पहले तो बारह यूनिवर्सिटीज़ ही होती थी अलग अलग राज्यों की सेंट्रल यूनिवर्सिटी। जब हमारे यहाँ एनईपी आता है 2020 में, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आती है, एंड उसमें कहा गया कि हमारे जितने भी स्टूडेंट हैं इनमें एक ये चीज़ देखी गई है कि इन्हें इक्वल अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती है। फॉर एग्जाम्पल, जो खास करके इस CUCET का मकसद ही है कि जो बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशंस हैं वहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ को इक्विवेलेंट करना, इक्वल अपॉर्चुनिटी मिले, चाहे वो स्टूडेंट गुजरात का है या बिहार का है या मध्य प्रदेश का है। जैसे फॉर एग्जांपल बात करें दिल्ली यूनिवर्सिटी की, तो इसमें कोई बच्चा अगर, और इसमें पहले मेरिट लिस्ट के जरिए एडमिशन होता था, अब थैंकफुली CUCET के जरिए होता है। तो जब मेरिट लिस्ट के जरिए होता था तो मोस्ट ऑफ द जो कॉलेजेस हैं, जो टॉप के कॉलेजेस हैं, उनमें 95 प्लस कट ऑफ जाते थे, कभी-कभी तो 98, 99 भी जाते थे या उससे भी ज़्यादा। तो इतनी जो कट ऑफ है, इतनी जो परसेंटेज है, वो बहुत सारे स्टेट बोर्ड में इतना लीनियंट मार्किंग स्कीम नहीं है, तो बच्चों को जो टॉपर्स होते हैं उनको भी 85 टू 80 परसेंटेज ही मिलते हैं, और बाकी जो above average and average student है वो सत्तर पचहत्तर, सत्तर पचहत्तर भी बहुत बोल दिया मैंने, 60 से 70 के बीच रहते हैं। तो वो जो इन यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ने का ख्वाब है वो कभी नहीं देख सकते थे। एंड टैलेंटेड तो वो भी हैं, वो वहाँ पे कॉपीज़ जो है वो उतनी लीनियंट चेक नहीं करी जाती, इसका खामियाजा इन्हें भुगतना पड़ता था। इस तरीके से दिल्ली यूनिवर्सिटी के कॉलेजेस में एडमिशन नहीं मिल पाता था बिकॉज ऑफ मेरिट लिस्ट, क्योंकि कट ऑफ इतनी ऊपर जाती थी। तो ये चीज़ एड्रेस की गई एंड कहा गया कि जितने भी अब सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं, I am again reminding you central universities, उनका एक गेटवे हो एडमिशन का, कोई मेरिट लिस्ट के जरिए ना हो एंड कोई अलग-अलग अपना एंट्रेंस एग्जाम ना करवाए। अगर एंट्रेंस एग्जाम हो तो एक ही हो। इसके दो तीन फायदे हैं। पहला तो हमें इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलेगी, यही एंट्रेंस एग्जाम देके अपने स्कोर के आधार पे आप डीयू में एडमिशन प्राप्त कर सकते हैं, अलीगढ़ में एडमिशन प्राप्त कर सकते हैं, एएमयू, बनारस में एडमिशन प्राप्त कर सकते हैं, हैदराबाद में एडमिशन प्राप्त कर सकते हैं, जामिया में एडमिशन प्राप्त कर सकते हैं। और क्या होगा, अगर पहले लेट सपोज एंट्रेंस देना होता था तो डीयू में तो चलो मेरिट लिस्ट है, तो वहाँ तो जो बहुत सारे स्टेट बोर्ड के बच्चे हैं वो तो अपीयर ही नहीं कर पाएंगे, वो तो एलिजिबल ही नहीं है क्योंकि क्राइटेरिया इतना हाई है। और कुछ कुछ एंट्रेंस एग्जाम्स लिए जाते थे, जैसे एएमयू का लिया जाता था, बीएचयू का लिया जाता था एंड जामिया वगैरह लेते थे अपना एंट्रेंस, हैदराबाद की भी यूनिवर्सिटी लेती थी। तो इन सब की अपनी अपनी अलग अलग जो अथॉरिटी है वो एग्जाम लिया करती थी। मतलब एएमयू के लिए अलग फॉर्म भरना है, बीएचयू के लिए अलग फॉर्म भरना है, जामिया के लिए अलग फॉर्म भरना है। तो कुल मिला के अगर हमने छः सात फॉर्म भरे और एटलीस्ट सारे फॉर्म का जो कॉस्ट होता था वो 500 से कम तो किसी का नहीं होता था। तो ऐसे करके तीन हज़ार पच्चीस सौ के करीब एक स्टूडेंट फॉर्म ही भरता था। तो अगर वो।
बिलो पॉवर्टी लाइन फैमिली से है, जो इतने पैसे नहीं अफोर्ड कर सकते, तो उनको बहुत सहूलियत हो जाएगी एक ऐसा कॉमन एग्जाम लाने से कि अब हमें पाँच सौ रुपये ही फॉर्म के रजिस्ट्रेशन के तौर पे देने हैं एंड then फिर एग्जाम देना, जिस हिसाब से हमारी कट ऑफ आएगी, जो हमारा प्रेफरेंस रहेगा, उस हिसाब से हम अपने कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटीज़ में दाखिला ले सकेंगे। तो that was the concept behind this common entrance test, जो अभी जिसमें और भी सारे यूनिवर्सिटीज़ को इंक्लूड करा गया। पहले भी होता था, पहले केवल बारह बारह यूनिवर्सिटीज़ थी अलग अलग राज्यों की, अभी इसमें इसको इस दायरे को और बढ़ा दिया गया। अब इसमें तीन सबसे मेजर जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, J N U, B H U and D U, इनको भी शामिल करा गया है। आगे अगले स्लाइड में कुछ कुछ रिसेंट डेवलपमेंट्स हैं उनके ऊपर चर्चा करेंगे एंड कुछ कुछ कॉन्ट्रोवर्सीज हैं उनको भी देखेंगे। अब ये जो एग्जाम लिया जाए, पहले क्या होता था, सेंट्रल यूनिवर्सिटी जो होती थी जैसे बी एच यू हो गया या एम यू हो गया, उन सब की अपनी अपनी अथॉरिटी होती थी एग्जाम लेने की। अब CUCET के लिए यूजीसी ने कहा कि जब हम लोग एक गेटवे बनाते हैं तो एक अथॉरिटी को दे दे कि सारों का ही एग्जाम ले ले, जैसे CUCET एक ही एग्जाम होगा और इसी एग्जाम के तहत आपको इन सारी यूनिवर्सिटीज़ में दाखिला मिलेगा जो भी इसके अंदर आएंगी। तो एक अथॉरिटी होनी चाहिए एनटीए, और एनटीए जो है न केवल CUCET के बल्कि और भी बहुत सारे एग्जाम्स लेते हैं, ठीक है। जैसे नीट का एग्जाम एनटीए लेती है, फिर यूजीसी नेट एनटीए लेता है, जेएनयू में जो एम पीजी और मास्टर्स लेवल के कोर्सेज हैं उनमें एनटीए के जरिए दाखिला होता है, मैनेजमेंट एप्टीट्यूड टेस्ट होता है एक सीमैट, वो भी एनटीए करवाती है। तो बहुत सारे और भी एग्जामिनेशंस, एक फार्मास्यूटिकल की पढ़ाई जब आप करते हो तो वहाँ पे एक टेस्ट देना पड़ता है, वो भी एनटीए कराता है। तो एनटीए एक बहुत प्रेस्टीजियस टेस्ट कंडक्टिंग एजेंसी है, फुल फॉर्म होता है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी। तो ये हमारा कुछ background है। शुरुआत से हमने डिस्कस कर लिया कि भाई CUCET कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है। हाँ, बस लाइमलाइट में ये अब इसलिए आया है क्योंकि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के तहत इसके अंतर्गत ऐसी ऐसी यूनिवर्सिटीज़ को भी जोड़ा गया है जो पहले एंट्रेंस एग्जामिनेशंस नहीं कंडक्ट करवाते थे एंड अपॉर्चुनिटीज़ को बेसिकली इक्वलाइज करने की कोशिश की गई है। That is all about the CUCET, that is all about the background. Now we will see some recent developments. क्या क्या रिसेंट डेवलपमेंट हुआ है। तो अभी तक जितनी भी मीटिंग्स हेल्ड हुई है, कहीं पे आज से आप दो महीने पहले की कोई वीडियो देखोगे तो कोई कह रहा होगा कि 45 यूनिवर्सिटीज़ अभी तक शामिल होंगी या 46 होंगी या 50 होंगी। अभी मैं दो दिन पहले मीटिंग हुई है, दो तीन दिन पहले, तो मैंने एक आर्टिकल पढ़ा, वहाँ पे दिया हुआ था कि चौवन universities will be participating in the CUCET exam, और जिसमें जो मेजर तीन है वो जेएनयू है, डीयू है, बीएचयू है। जेएनयू में बीए में सारे के सारे हमारे लैंग्वेज कोर्सेज होते हैं, हिस्ट्री, पॉलिटी, फिलोसफी वगैरह नहीं होती है। डीयू में सारी चीज़ें मिलेंगी, बीएचयू में अगेन आपको सारी चीज़ें मिलेंगी। यहाँ पे दो बहुत अहम सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं जिन्होंने CUCET में खुद को इनरोल करने से मना कर दिया, जिन्होंने कहा कि हम लोग CUCET के जरिए अपने इंस्टीट्यूट में दाखिला नहीं देंगे, हमारा जो अपना एंट्रेंस है वही होगा। एग्जाम्पल के लिए अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी एंड जामिया मिलिया इस्लामिया, इन्होंने कहा है कि हम लोग एक माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन से हमें सेंट्रल यूनिवर्सिटी जो कॉमन एंट्रेंस टेस्ट है उसके अंदर नहीं आका जाए, उसमें तो सारे सेंट्रल यूनिवर्सिटी एंड हम इन सबसे थोड़े से अलग हैं because we are minority institutions, क्योंकि हमें ग्रांट वगैरह भी उसी आधार पर मिलते हैं। तो अभी तक हालांकि कोर्ट में ये मामला जो है सब जुडिस है, अभी तक फैसला होना बाकी है, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली इन दोनों इंस्टीट्यूशंस की तरफ से अभी तक जो आप कह सकते हैं नज़रिया, जो संकेत मिला वो ऐसा कि ये पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, जामिया ने तो क्लियर ही कर दिया। और इन दोनों का पार्टिसिपेट नहीं करने का सेंस भी बनता है। इन्होंने कहा है कि CUCET हमारे लिए कुछ नया तो है नहीं, क्योंकि ऑलरेडी हम लोग पहले भी अपने एंट्रेंस टेस्ट करवाते थे। तो ये तो DU जैसे इंस्टीट्यूट के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उन्होंने आज से पहले कभी मेरिट लिस्ट के अलावा एंट्रेंस एग्जाम करके एडमिशन करा ही नहीं है। तो हमें क्या ज़रूरत है CUCET में खुद को इनरोल करने की, हमारा खुद का ही अपना एंट्रेंस एग्जाम होगा। तो यहाँ पे मैंने एक आर्टिकल भी पिन किया द क्विंट का, यहाँ पे अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ने कहा है कि हम लोग CUCET में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। जामिया के अथॉरिटीज़ ने भी कुछ समय पहले कह दिया कि हमारा खुद का ही एग्जाम होगा। तो for those who are preparing for AMU and Jamia, उनको इस बात से अवेयर रहना है कि CUCET के लिए वो वेट ना करें, फॉर्म्स के नोटिफिकेशंस का इंतजार करें। अगर कुछ ऐसा फॉर्म्स रिलीज किया जाता है AMU की तरफ से, जामिया की तरफ से, तो we will surely inform you, but फिर भी आप अपने आंखों को एंड कानों को खुला रखें। एंड यहाँ पे आप एक वर्ड देख रहे होंगे स्टेटस को। स्टेटस को जो होता है ये एक लीगल टर्म है जिसका मतलब है पहले जैसा था वैसा ही रहेगा। तो AMU Jamia ने कहा है कि पहले जैसे हम लोग अलग से अपना एंट्रेंस करवाते थे वैसा ही अब रहेगा, हम लोग कोई CUCET में खुद को नहीं शामिल करने वाले। So these are some recent developments. अब ये भी एक डेटा आया कि तकरीबन 140 टेस्ट सेंटर्स बनाए जाएंगे अलग अलग जगहों पे। अच्छा, NTA क्या करवाती है? NTA के मोस्ट ऑफ द एग्जाम जो होते हैं ऑनलाइन होते हैं। तो ये बात आप समझ लो, अगर आप CUCET देने जा रहे हो एंड NTA टेस्टिंग एजेंसी जो है वो आपका एग्जाम ले रही है, तो exam will be in online mode, ठीक है। तो NTA क्या करती है, NTA इस बात को समझती है कि बहुत सारे रूरल background से जो लड़के हैं उन्होंने कंप्यूटर वगैरह चलाए नहीं है, तो उन बच्चों को, उन बच्चियों को हमें एक प्रैक्टिस करके बताना पड़ेगा कि कैसे कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट यानी कि CBT जो है वो देते हैं। तो कुछ कुछ वो TPCs स्टैब्लिश करती है, टेस्ट प्रैक्टिसिंग सेंटर्स। तो अगर आपके आसपास कोई TPC स्थापित है तो आप पता करें एंड वहाँ पे जाके एग्जामिनेशन की प्रैक्टिस ज़रूर कराएं, क्योंकि अगर आपने पहले CBT नहीं दिया है एंड आप ऐसे background से हैं कि आपने कंप्यूटर वगैरह ज़्यादा नहीं चलाया, तो ऑनलाइन एग्जामिनेशन में आपको प्रॉब्लम आ सकती है। फिगर आउट कि आपका TPC कहाँ है आसपास में, एंड फिर उस हिसाब से टेस्ट प्रैक्टिस सेंटर में जाके एक मॉक टेस्ट दे दो। क्वेश्चंस वैसे बिल्कुल भी नहीं आएंगे, लेकिन बस आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि कैसे जो कंप्यूटर है वो फंक्शन करता है और किस हिसाब से हमें प्लानिंग करनी है। ओके, OMR वगैरह। एक फ़ायदा मैंने देखा ऑनलाइन में कि जब आप, आप जब किसी ऑप्शन पे क्लिक करते हो एंड बाद में पता चलता है कि वो गलत है, तो आप इसे बदल भी सकते हो। ये बहुत बड़ा फ़ायदा मुझे पर्सनली लगा है। OMR में ऐसा नहीं होता था, आपने टिक लगा दिया, अगर आप उसमें दोबारा टिक लगाओगे तो आपका नुकसान है, उसके मार्क्स ऐसे ही जाएंगे, और गलत लगा दिया तब तो ऐसे ही जाएंगे। तो ये मेरे तरफ से एक पर्सनल ओपिनियन था कि TPC में ज़रूर जाके खुद को एक टेस्ट कर ले कि भाई मैं इस चीज़ों में कंफर्टेबल हूँ या नहीं। Now we will move on to the exam pattern कि क्या exam pattern रहने वाला, क्या syllabus रहने वाला। बहुत कॉन्ट्रोवर्सीज हैं एंड लोग जो है महंगे महंगे कोर्सेज बेच रहे हैं कि भाई CUCET कैट लेवल का एग्जाम होगा या वो होगा या वो होगा, पच्चीस पच्चीस हज़ार के कोर्सेज, तीस तीस हज़ार के कोर्सेज। एक कोर्स का मैंने देखा था, अभी चूंकि हम लोग भी इस CUCET के कोर्स को लेकर प्लान कर रहे हैं and and for those who are seeking guidance regarding CUCET उनको इन्फॉर्म कर दें कि हम लोग इस प्लेटफॉर्म के जरिए इसी महीने मोस्ट प्रोबेबली अपना जो एंड्रॉयड ऐप है वो लॉन्च करेंगे एंड उसमें फिर हम लोग CUCET की प्रॉपर तैयारी आपको कराएंगे। कैसे कराएंगे उन चीज़ों को लेके आगे धीरे धीरे पढ़ते हो ही जाएंगे। तो स्टे ट्यून्ड, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं करा make sure hit the subscribe button. And जो भी प्राइसेस आप देख रहे हो मार्केट में वो कुछ भी नहीं होंगी हमारे सामने। एक प्राइस तो मैंने देखा था कि वहाँ पे उन्होंने काट के पचपन हज़ार को पचपन हज़ार को काट के अठारह हज़ार किया हुआ था। मतलब इस कोर्स की वर्थ ही नहीं है पचपन हज़ार, ठीक है। इतना आपको टाइम देना ही नहीं है और इतनी टेंशन नहीं लेनी है, because जो पैटर्न मैं अभी बताने वाला हूँ आपको, इसको देख के थोड़ा सा आपको जो रिलीफ है वो मिलेगा। लोग क्या करते हैं अपने कोर्सेज को बेचने के लिए बहुत हाइप क्रिएट करते हैं, ठीक है। देखो ऐसा है, आप लोग ना खुद से भी तैयारी कर सकते हो, ठीक है। छोटी मोटी अगर गाइडेंस की जरूरत है तो वो है आपके जो ऐसे सेक्शंस आने वाले हैं जिनसे आप दो तीन सालों से रूबरू नहीं हुए हो, जैसे रीजनिंग हो गया, मैथ्स हो गया, तो इन दोनों को लेकर इतना भारी भर का मार्केट बना दिया लोगों ने कि लोगों को लगता है भाई जब तक बीस बीस पंद्रह हज़ार के कोर्सेज नहीं लेंगे तब तक तो काम होगा नहीं। एंड इसी में बहुत सारे कोर्सेज जो है वो बिक भी रहे हैं। तो exam pattern जैसा अभी तक बातचीत हो रही है उस हिसाब से लग रहा है कि दो सेक्शंस होंगे एग्जाम में। दो सेक्शंस होना मतलब ऐसा नहीं कि एक एग्जाम होगा आठ से बारह और दूसरा एग्जाम होगा एक से चार, ऐसा नहीं है। एग्जाम एक ही होगा, उस पेपर में दो सेक्शंस होंगे, दो एग्जाम्स नहीं होने वाले। जैसे यूपीएससी में पाँच दिनों तक मेंस चलता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। एग्जाम एक ही दिन होगा, एक ही टाइम पे होगा, बस पेपर में दो सेक्शंस होंगे। और हो सकता है कि वो सेक्शंस मिक्स्ड भी रहें, लेकिन दो तरीके के क्वेश्चंस आएंगे, उनके बारे में मैं बता दूं आपको। एक सेक्शन ए रहेगा और एक सेक्शन बी रहेगा। ये स्पेशली फॉर बीए स्टूडेंट्स हैं जो बैचलर ऑफ आर्ट्स ऑप्ट करने वाले हैं, अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ में दाखिला लेंगे, उनके लिए जो Humanities परस्यू करना चाहता है ग्रेजुएशन में, उनके लिए मैं ये पैटर्न बता रहा हूँ। सेक्शन ए जो है वो कॉमन रहेगा, चाहे वो बीए के स्टूडेंट हो, चाहे वो बीएससी के स्टूडेंट हो, बीकॉम के स्टूडेंट हो, ठीक है। हो सकता है थोड़ा सा लेवल ऊपर नीचे रहे, लेकिन इसमें जो चीज़ें हैं वो कॉमन ही रहेंगी। सेक्शन ए में आपका बेसिक मैथ्स आएगा। I am again repeating it, basic maths आएंगे। बेसिक मैथ्स में ज़्यादातर अर्थमेटिक के पोर्शंस, ज्योमेट्री बहुत कम आएगा, एंड ट्रिग्नोमेट्री से अगर सवाल आएंगे भी तो बहुत बेसिक सवाल आएंगे, क्योंकि उन्हें पता है कि आपने दो सालों तक मैथ्स नहीं पढ़ा है और आपको अगर मैथ्स पढ़ना होता तो आप Humanities क्यों लेते, आप ग्रेजुएशन में क्यों Humanities लेते। तो वो आपसे बस इतना पूछेंगे कि उससे ये अंदाज़ा लग जाए ये आदमी जो इतने बड़े यूनिवर्सिटी में दाखिला लेने की सोच रहा है वो अपने कंफर्ट जोन से बाहर जाके कुछ प्रिपेयर कर सकता है ही नहीं कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल, जब आप बाहर के लिए एग्जाम क्रैक करते हो, जैसे आपने जी मैट क्रैक किया, जी आर ई क्रैक किया, ये सारी चीज़ें क्या होती है मैं वीडियो बनाऊंगा, तो उन्हें पता है कि आपको अंग्रेजी आती है, तब तो आपने जी आर ई क्रैक करा, तब तो आपने जी मैट क्रैक करा, लेकिन फिर भी वो आपको ना कहते हैं कि आप एक लैंग्वेज का एग्जाम दो कि आपको अंग्रेजी आती है कि नहीं आती है। तो उसके लिए वो आपसे ये टेस्ट करते हैं कि आप इतने नोबेल हो कि नहीं हो, नोबेल मतलब आप इतने लगनशील हो कि नहीं हो कि उस लैंग्वेज के ऊपर थोड़ी सी और एक्स्ट्रा एफर्ट डाल के मेहनत कर सको। यही काम यहाँ पे एनटीए करेगी, आपके बेसिकली इंटेंट को जानेगी। यहाँ पे कैंडिडेट को फिल्टर करा जाएगा, जो भी सीरियस और नॉन सीरियस है उनको। रीजनिंग होगी, लॉजिकल एंड वर्बल, बहुत बेसिक लेवल की रीजनिंग भी होगी। बेसिक लेवल से इसका मतलब ये नहीं कि आपको प्रिपेयर नहीं करना है, बेसिक लेवल से ये मतलब है कि आपको डरना नहीं है। preparation तो आपको लगेगी ही लगेगी, ठीक है। आपने चाहे बहुत रीजनिंग बनाई तभी preparation लगेगी, आपने कुछ भी नहीं बनाया तभी preparation लगेगी। Third thing will be English grammar और कॉम्प्रिहेंशन का जो पार्ट है, तो इंग्लिश में जितने भी लोग सीबीएसई से हैं उनको थोड़ी सी सहूलियत होगी, और बहुत सारे स्टेट बोर्ड के भी बच्चे होते हैं जिनकी इंग्लिश बढ़िया होती है। So in the language English में जो है ग्रामर भी आएगा, कॉम्प्रिहेंशन भी होगा, ठीक है। ग्रामर में आपके एरर्स वगैरह को ढूंढने वाले सवाल हो सकते हैं, वॉइस वगैरह में चेंज करने वाले सवाल हो सकते हैं, कॉम्प्रिहेंशन में जो पैराजम्बल होता है, जो पैसेज बेस्ड सवाल होते हैं, क्लोज टेस्ट होता है, ये सारी चीज़ें हो सकती है। जब हम लोग कोर्स तैयार करेंगे, कर रहे हैं एक्चुअली तैयार, तो आपको सारी चीज़ें टू द पॉइंट मिलेगी। And third thing is GK and GS, general knowledge and general science. इसमें बेसिक क्वेश्चंस होंगे, वन लाइनर जो आपने लूसेंट वगैरह में कभी पढ़ा होगा, तो इनको बस आपको याद करने की ज़रूरत है कि सवाल आए और आपने याद किया तो टिक लगा दो। और इसके अलावा ये तो स्टैटिक पोर्शन होगा, इसके अलावा करंट अफेयर्स भी होंगे। तो करंट अफेयर में ज़रूरी नहीं कि आप एक साल पीछे का करंट अफेयर पढ़ो, ये यूपीएससी का एग्जाम नहीं है। आपको पीछे के छः महीने के करंट अफेयर पढ़ना है और वो भी डेली डेली के पढ़ के कोई फ़ायदा नहीं है। कोई ऐसा चैनल उठाओ जिसमें वीकली के करंट अफेयर वो लोग प्रोवाइड करवाते हैं या मंथली के current affair, whichever you are comfortable in. Daily के पढ़ के कोई फ़ायदा नहीं है, वो कुछ भी न्यूज़ डाल देंगे, रशिया पे यूक्रेन ने फलाना फलाना बम गिरा, इसका नाम क्या था, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों की कोई आवश्यकता नहीं है। वैसे हम लोग भी अब वीकली करंट अफेयर डालना शुरू करने वाले हैं, तो उससे आपके बहुत हेल्प मिलेगी। यहाँ पे एक और कंट्रोवर्सी है बच्चों के बीच कि सर इंग्लिश के अलावा मैंने देखा है कि बहुत सारे यूनिवर्सिटीज़ ने अलग अलग लैंग्वेज भी रखा हुआ था। जैसे बनारस हिंदू हिंदू यूनिवर्सिटी की बात करें तो उनका इंग्लिश के साथ हिंदी भी होता था, क्योंकि बहुत सारे हिंदी मीडियम के बच्चे थे तो वो इंग्लिश में कंफर्टेबल नहीं होते थे, वो Hindi as a language choose करके एंड फिर उसके सवालों को अटेम्प्ट करते थे। अलीगढ़ में भी शायद यही केस था, वहाँ पे इंग्लिश जो नहीं अटेम्प्ट करते थे उनके लिए उर्दू का ऑप्शन होता था। तो क्या ऐसा रहेगा? तो I am not sure, but ऐसा करना चाहिए क्योंकि बहुत सारे हिंदी मीडियम के बच्चे हैं, उनको भी दाखिला लेना होता है एंड बहुत कम समय में अगर वो चाहे ग्रामर पार्ट तो चले बहुत बढ़िया होता है जो हिंदी मीडियम के बच्चे होते हैं उनका, लेकिन कॉम्प्रिहेंशन जो है वो दो तीन महीनों में सुधारना थोड़ा सा मुश्किल काम है। वैसे हम लोग पूरी कोशिश करेंगे जो भी बच्चे हमारे साथ CUCET में जुड़ेंगे कि कॉम्प्रिहेंशन पार्ट पे जो है उनको थोड़ा सा एक्स्ट्रा मेहनत करके उनकी जो ये चीज़ है वो सही करवाई जाए। तो I am not sure कि हिंदी आएगा कि नहीं आएगा, बट आना चाहिए मेरे हिसाब से। अगर मैं एनटीए की अथॉरिटी होता तो मैं हिंदी को भी डालता इससे, क्योंकि बहुत सारे जो हिंदी मीडियम के बच्चे हैं वो पीछे ना रह जाए। Section A, this is general section, and एक होगा हमारा डोमेन स्पेसिफिक जो सेक्शन बी है। डोमेन स्पेसिफिक में क्या है, चाहे आप किसी भी स्ट्रीम से आपने ट्वेल्थ करा हो, चाहे साइंस से करा हो या कॉमर्स से करा हो या Humanities से करा हो, एंड आपको एक जान के चीज़ आश्चर्य होगी कि ग्रेजुएशन में जितनी संख्या Humanities के स्टूडेंट की होती है उतनी किसी स्ट्रीम के स्टूडेंट की नहीं होती है। मैंने डेटा देखा था, ऑलमोस्ट ग्रेजुएशन में 97 लाख लोग ऑन एन एवरेज एडमिशन लेते हैं Humanities में, एंड इंजीनियरिंग में ये आंकड़ा पचास लाख के करीब है, मेडिसिन में पैंतालीस चालीस के करीब है, कॉमर्स में घट के और नीचे आ जाता है, ठीक है। तो ये जो आंकड़ा है ये बताता है कि ट्वेल्थ भले ही आपने किसी भी स्ट्रीम से करा हो, बट ग्रेजुएशन में बहुत सारे लोग आर्ट्स लेते हैं। तो इसको लेके एनटीए ने एंड CUCET के अथॉरिटीज़ ने ये सोच रखा है कि जो बच्चा आर्ट्स पढ़ने आ रहा है, ठीक है, ग्रेजुएशन में, तो उसकी हम थोड़ी सी नॉलेज चेक कर लें। जीके जीएस में तो चलो ठीक है, नॉर्मल चीज़ें पूछी जाएंगी, लेकिन जो आप पढ़ने जा रहे हो इसके बारे में कुछ आपको पता है भी या नहीं है, तो उसको चेक करने के लिए डोमेन स्पेसिफिक सेक्शन होने वाला है, जिसमें history, pol science, geography, और इकोनॉमिक्स, इन चारों से रिलेटेड ज़्यादातर सवाल रहने वाले हैं। वैसे और भी बहुत सारे सब्जेक्ट हैं लाइक सोशियोलॉजी हो गया, साइकोलॉजी हो गया, तो उन सब के सवालों के पूछे जाने की संभावना कम है, क्योंकि ज़्यादातर जो होते हैं स्टूडेंट वो इन तीनों को टेंथ तक पढ़ के ही आते हैं, history, pol science, geography and economics. उस इस चारों में भी I would suggest कि इन तीनों के ऊपर तो आपका अच्छा कमांड होना चाहिए। सिक्स टू टेंथ ठीक ठाक आपने पढ़ा हो एंड टेंथ टू ट्वेल्थ जिसने पढ़ा हुआ है, जैसे जो Humanities के स्टूडेंट है जिन्होंने इलेवन ट्वेल्थ Humanities में ही पढ़ा है, तो उनके लिए तो ये डोमेन स्पेसिफिक सेक्शन जो है वो आराम से कवर हो जाएगा, उनको इसमें ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। जो ऐसे स्टूडेंट हैं जो ट्वेल्थ जिन्होंने कॉमर्स से करा है या मैथ से करा है एंड जो डी यू में एडमिशन चाहते हैं हिस्ट्री ऑनर्स में या पोल साइंस ऑनर्स में, अलग अलग रीजंस की वजह से, या बी एच यू में पढ़ना चाहते हैं, तो they should work upon that section, क्योंकि उनका जो बेसिक मैथमेटिक्स है एंड रीजनिंग है, क्योंकि उन लोगों ने क्वांट्स वगैरह ऑलरेडी बनाए होते हैं ट्वेल्थ तक, तो ये चीज़ें उनकी अच्छी रहती हैं। इंग्लिश पे थोड़ा बहुत काम करना पड़ेगा, लेकिन डोमेन स्पेसिफिक में उनको अच्छे खासे कमांड की ज़रूरत है। तो यहाँ पे जो आपका डिफरेंशिएटर है वो डिपेंड करता है कि आपके कंपटीशन में ज़्यादातर बच्चे कौन है। अगर सारे Humanities वाले ही जिन्होंने ट्वेल्थ में Humanities रखा ले रखा है वही पार्टिसिपेट करता है तो differentiator will be section A. लेकिन अगर मिक्स्ड होता है तो जिसका तो फिर देखना पड़ेगा ऐसे बच्चों को पीछे करने के लिए जिन्होंने ट्वेल्थ में साइंस लिया हुआ था या कॉमर्स लिया हुआ था, section B will work. And ऐसे बच्चों को पीछे छोड़ने के लिए जिन्होंने आपके साथ टेंथ और ट्वेल्थ में टेंथ के बाद Humanities ही लिया है, उनको पीछे करने के लिए आपका सेक्शन ए भी मजबूत होना ज़रूरी है। फॉर that मैं यहाँ पे ये एसेंस बता के यहाँ पे कंक्लूड करना चाहूँगा इस सेक्शन को कि आपको सेक्शन ए पे भी मेहनत करनी है और सेक्शन बी पे भी मेहनत करनी है। आपको अपने वीकनेसेस और स्ट्रेंथ को पहचानना है, then we will have to plan accordingly and उस हिसाब से हमें आगे की सीढ़ियाँ चढ़नी है। That is all about the exam pattern and syllabus. अब आगे बढ़ते हैं, एग्जाम के डेट को समझते हैं। होप कि आपको ये जो अभी तक हमने जितनी भी चीज़ों पर चर्चा की है कोई डाउट ना रहा हो। एग्जामिनेशन की डेट की बात की जाए तो एक्सपेक्टेड डेट अगर मुझसे पूछो तो as of now I would say कि जुलाई 2022 में एग्जाम होगा। वैसे सारे न्यूज़पेपर वाले हैं जितनी भी मीटिंग्स हेल्ड हुई है उनके बाद कहा गया कि जून जुलाई में एग्जाम होंगे, बट मेरी मानो तो जुलाई में ही होंगे, क्योंकि सीबीएसई के एग्जामिनेशन कब से शुरू हैं? 26 अप्रैल से, और 26 अप्रैल से एग्जामिनेशन शुरू है, यानी कि जो मेन सब्जेक्ट है उनके एग्जाम्स 10 मई के आसपास शुरू होंगे, क्योंकि पहले 14-15 दिन जो है ये लैंग्वेज सब्जेक्ट एंड और भी जो छोटे मोटे सब्जेक्ट हैं music, fine arts and physical education, ये सब करवाती है सीबीएसई। तो 10 मई से आपके मेन सब्जेक्ट शुरू होंगे एंड इसमें भी एग्जाम खत्म होते होते एटलीस्ट 15 दिन लगेगा। 25 मई तक आप एग्जामिनेशन सीबीएसई के शायद चलेगा अगर 26 अप्रैल को शुरू हुआ तो। तो 25 मई को जो बच्चा एग्जाम देके फ्री हो रहा है वो जून में कैसे CUCET के लिए अपीयर हो सकता है? तो इसको लेके भी कोई भी जो एग्जामिनेशन है वो बोर्ड के डेढ़ दो महीने के बाद ही होते हैं। तो जून में एग्जामिनेशन होने के चांसेस बहुत कम है, I would say ten percent chances are there, ठीक है, कि CUCET जो है जून में हो जाए। बाकी चांसेस हैं कि जुलाई में हो, और फिर अगर कोरोना आता है तब तो फिर बात ही छोड़ दे, बट मनाए कि कोरोना ना आए, क्योंकि 2021 में भी CUCET हो सकता था, लेकिन कोरोना के चलते ही यूजीसी ने कहा कि अपने अपने यूनिवर्सिटीज़ को, जैसे डीयू को कहा कि जैसा आप एडमिशन लेते थे वैसा ही ले लो, बीएचयू एमयू वगैरह को कहा कि आप अपने अपने एंट्रेंसेस कंडक्ट करवा लो, क्योंकि अभी के लिए हमारे पास इतने रिसोर्सेज को अरेंज करने की क्षमता नहीं है। इस बार होप कि कोरोना का कहर नहीं आएगा एंड जितने भी बच्चे अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ में अच्छे अच्छे जगहों पर पढ़ना चाहते हैं उनका सपना साकार हो। हेयर I will say कि आप चूंकि अब करियर के बारे में इन्फॉर्मेशन पता करेंगे तो कुछ कुछ एब्रीविएशन है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए, जैसे एक आता हमारा सीबीटी, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, जो आप ऑनलाइन टेस्ट देते हो उसको कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट कहते हैं। फिर एक आता है टीपीसी, हमने बताया टेस्ट प्रैक्टिस सेंटर। फिर एक आता है यूआर, बहुत बार आप यूआर टर्म भी देखोगे, दैट इज अनरिजर्व्ड। जो जनरल कैटेगरी के लोग होते हैं उनके कैटेगरी में हमेशा यूआर लगाया जाता है, बाकी कैटेगरी वाइज ओबीसी, ईडब्ल्यूएस उस हिसाब से चीज़ें लगाई जाती हैं। That was all in the video. एक चीज़ मैं यहाँ पे और बताना चाहूँगा कि सबको अगर ये लग रहा है कि CUCET ही एकमात्र ऑप्शन है, मुझे अच्छे जगह से अगर बीए करना है तो that is not the case. बहुत सारे और भी ऑप्शन हैं only for BA in the social science. Tata institute of social science एक बहुत अच्छा ऑप्शन हो सकता है, आईआईटी मद्रास भी एक कोर्स कराती है, वो भी बहुत अच्छा ऑप्शन हो सकता है। तो अगर आप लोग कहोगे तो मैं इन दोनों पे एक सेपरेट वीडियो लाऊंगा, टिस में कैसा बीए होता है, क्या स्कोप्स हैं, आईआईटी मद्रास में क्या स्कोप है, एंड इन दोनों में मुझे किसके लिए ऑप्ट करना चाहिए। CUCET के अलावा भी आपके पास बैकअप होना चाहिए अगर आप बीए करना चाहते हो तो, अगर आप सोशल साइंस ही पढ़ना चाहते हो तो क्या-क्या ऑप्शंस और अवेलेबल है। बाकी बहुत सारे और भी मेरे पास डिमांड आए कि सर आप मास कम्युनिकेशन के बारे में बताओ, सर आप थोड़ा सा डी यू जैट के बारे में बता दो, सर आप थोड़ा सा आई बी एम के बारे में बता दो। तो इन सब पे मैं एक एक करके वीडियोज़ बना रहा हूँ। आपको पहले अपने रिकमेंडेशंस देने हैं नीचे कमेंट में कि सर आप इस पर वीडियो बनाइए। एंड प्लीज़ मेक श्योर कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, अगर हमने इसमें फालतू का बकवास नहीं करा कि CUCET होगा कि नहीं होगा, फलाना अपडेट ढिमकाना अपडेट, तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के बीच शेयर भी कर सकते हैं, because good things should reach to the maximum people. ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये चीज़ पहुँचे तो हमारा भी फ़ायदा, आपका भी फ़ायदा है। And as a platform we promise you कि आपके इस जर्नी में, चाहे CUCET की जर्नी हो, चाहे टिस की जर्नी हो, चाहे आईआईटी मद्रास की जर्नी हो, हम लोग आपके साथ हमेशा रहेंगे। This is why we are building hard कि हमारा जो ऐप है वो जल्दी से जल्दी बन सके, ताकि न केवल आपको एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए दिक्कतों का सामना करना पड़े, बल्कि जो हमारा टेलीग्राम ग्रुप है उस पर हम लोगों को देखा है कि डाउट्स जो हैं वो बहुत अनऑर्गेनाइज्ड हो गए हैं। तो उस ऐप में हम लोग सोच रहे हैं कि कुछ ऐसा डाला जाए कि आपके डाउट्स भी सॉल्व हो सके, एंड जो डाउट सॉल्व करते हैं उनको कुछ इंसेंटिव भी मिल सके। तो बहुत सारी ऐसी ऐसी चीज़ें जो हम लोग एक्सपेरिमेंट करके खुद से बनाने की कोशिश कर रहे हैं। हम लोग ऐप बाहर से नहीं बनवा रहे, खुद से ही डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं। तो होप की बहुत अच्छी चीज़ जो है वो आपके हाथों में आए कुछ दिनों तक। Wait for it and make sure कि अगर आपने इस वीडियो को पसंद करा है तो आप इस वीडियो को शेयर जरूर करें। Thank you from the bottom of heart, all the best.